दोस्तों स्वागत हैं आपका हमारे इस वीडियो में आज इस वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं कि खाली पीट पानी पीने से हमारी शरीर पर क्या असर पड़ता है आप जानते ही होंगे कि हमारा शरीर 72 प्रतिशत पानी से बना होता है और इसी कारण हमारी शरीर के लि लिए बहुत फाइदेमन होता है लेकिन कि आप यह जानते हैं कि जब खाली पेट हम पानी पीते हैं तो हमारी शरीर पर क्या प्रभाव पड़ता है अगर आप नहीं जानते हैं तो इस वीडियो को आखिर तक आप ज़रूर देखें दोस्तों सुबह खाली पेट गर्म पानी पीने से हमारा मेटाबलिजम जो है वो 24 प्रतिशत तक बढ़ जाता है जिससे हमारा खाना जो है वो जल्दी पचने लगता है और हमारा वजन कम होता है अगर आपका पेट सुबह खुलकर साफ नहीं होता है और आपने बहुत सारे नुस्खे आजमा लिये हैं और कोई फरक आपको नहीं पड़ा है तो सुबह खाली पेट गुंगुना पानी पीना आपके लिए बहुत लबदायक हो सकता है यानि कि अगर आप सवेरे खाली पेट पानी पीते हैं तो इससे पेट जल्दी साफ होता है खाली पेट पानी पीने से हमारी त्वचा जो है वो चमकने इकर साफ होता है पेट की गंदगी बाहर निकल जाती है। जिससे की किल मोहासो की समस्याद दूर हो जाती है। जब हम सुबव पेट साफ करने के लिए बात्रॉम में जाते हैं तो हमारे शरीर से बहुत से टॉकसिंस निकलते हैं। लेकिन जब आप सुबह खाली पेट पानी पीते हैं तो ये विशेले पदार्थ ज्यादा मात्रा में शरीर से बाहर निकलते हैं इसका मतलब ये हुआ कि जितना ज्यादा आप सवेरे पानी पीते हैं उतनी ही मात्रा में आपके शरीर से गंदगी सवेरे बाहर निकल जाती है जब हम सवेरे पानी पीते हैं तो इससे पेट खुलकर साफ होता है जिससे कि हमारी बोख जो है वो भी बढ़ती है और हमारा इमन सिस्टम स्ट्रोंग रहता है सवेरे पानी पीने से हमारी पाचन शक्ती जो है वो बढ़ती है जिसके कारण हमारे शरीर में खून ज्यादा मात्रा में बनने लगता है और आपको खून की कमी जैसी समस्याओं का सामना नहीं करना पड़ता है अगर आपकी पेट में दर्द रहता है तो एक गलास आप खाली पेट पानी सवेरे पीते हैं तो इससे पेट दर्द की समस्या भी दोस्तों दूर हो जाती है कुल मिलाकर सवेरे अगर आप पानी पीते हैं यानि कि गुनगुना न ज्यादा गर्म न ज्यादा ठंडा अगर ऐसा पानी पीते हैं तो यह आपके शरीर के लिए अमरित होता है अगर आपको यह जानकरी पसंद आई हो तो चैनल ज़रूर सस्क्राइब करें धन्यवाद